हलो फोक्स आई जस्मिन को वेलकम यौर्ट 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 चैनल भी अपरफेक्ट आई होप यौल डूइंग वेल एंड हम करें हैं आइस में राइटिंग डास्टू ऐसे में अपने एक्जम्पल्स कैसे देनी हैं उसकी टाइप्स एंड हम डिस्कस कर चुके हैं अब तक कि फोर टाइप ऑफ एक्जम्पल्स हैं हमारे पास चार टाइप्स हैं सर्वे हैं जिसका वीडियो हो चुका है डिस्कस अलड़ी सेकेंडरी सर्च थर्ड वान इस नियूज़ प्राइटिकल एंड आज की वीडियो में डिस्कस करने वा बना सकते हैं जो कि रियलिस्टिक लगी सुगाइज आपको फॉर्मेट में दे देती हूं जैसे कि वाकिवीडियो का मैंने वाकिवीडियो में दिया है मैंने आपको पाखी एक्जम्पल्स का स्टड़ी का फॉर्मेट है तू इलस्ट्रेट अस्टडी कंड़क्टेड इसे मैं ने यू जिए इसले का नाम देना ऐसे मेंटिया है इसकी न Stunden लिग दिया है अन? अब किसके उपर हें इस्टड़ी होरही है OFF-DASH अगर students के उपर हो रही है तो OFF के बाद colleges के अपने लिखने हैं 10 colleges के बच्चे थे 20 colleges के students है जिसके उपर यह study हो रही है OFF-DASH फिर किस place के उपर वो colleges है किस place में है वो जितने detail में आप अपने example दें कि उतनी वो realistic लगेगी हमने दिया ON-DASH कितने लोगों के उपर OFF वो जो लोग है जैसे students हैं तो कौन से colleges में से हैं अगर वो किसी particular occupation में है तो जैसे कितने doctors के example है तो कितने hospitals में काम करते हैं वो doctors OFF-DASH फिर वो hospitals कहां पर situated हैं कहां पर located हैं उस location का नाम reveal that dash percentage अब कितने percentage of them per dash मतलब आपका जो भी topic है question का आप उसको यहां पर fill कर देंगे सो मैंने पहले भी कहा था कि आपने ध्यान रखना है कि example में शाब past में होनी चाहिए second thing जो percentage है आपने prefer करना 80% से उपर ही हो अगर आप majority दिखाना चाहते हैं favor करना चाहते हैं अपने point को तो example में आपने देना है कि 80% of them, 85% of them और even 90% of them भी आप दे सकते हैं जो भी आपका question आप उसको fulfill करके इस format में fit करके आप study की example बना सकते हैं तो एक और important चीज़ है कि जब भी हम example देते हैं तो हमने दिये हैं connectors जैसे यहां पर हमने connector दिये to illustrate तो अपने हर एक example के सामने जो connector है वो भी different use करना है आप जितनी variety examiner को देंगे उतना ही आपके लिए अच्छा है आप उतना ही अच्छा bands को deserve करते हैं अब variety से मतलब यह नहीं है कि आप जितनी बार ऐसे लिखते हैं मान लिजिए आप अपने चूज कर लिए है कि आप 3BP वाला पैरा बना रहे हैं क्योंकि आपका bands को target जो है 7 है अब आप लिख रहे हैं ऐसे जो कि आपका task 2 है ऐसे में अपने देनी है तीन examples तो 1st example आपने fix कर लिए कि आप किसी research को देना चाहते हैं 2nd आपने fix कर लिए कि आप एक newspaper article देना चाहते हैं 3rd आपने सोचा है कि आपको study देना चाहते हैं correct तो आपने 3 इस तरह से fix कर लिए अब जो अपने first example लिखी है आपने उसका connector भी fix कर लेना है जैसे कि हमने पहली अपने वीडियो में देखा होगा आपने मेरी जो examples दी थी उसके लिए हमने connectors भी fix कर दिये थी So first जो होगी आपकी उसके लिए आप connector ले लिजिए To exemplify, ठीक है Second में ले लिजिए To cite an example दिखाना है अपना final जो task to examiner को So आप इसको fix कर लिजिए अपने routine asses में आप जैसे practice करते हैं आप उसमें type of example कौन सी देंगे कौन सा connector किस example में लगाएंगे वो फिक्स कर लिजिए ताके final examination में आप पर time भी waste ना हो And examiner को variety भी नजर आ जाए Correct? So एक और example में आपको लिखके बता देती हूं कि कैसे study का example आप बना सकते हैं detailed example लेती हूं एक प्रोइट्टी टास्टू में मैंने essay किया था उसमें question था कि continuous assessment जो करते हैं schools में colleges में आजकल work sheets देते हैं बनाने के लिए तो उसका क्या फाइदा है मतलब students को क्या फाइदा होता है उसका work sheets बनाने का तो essay के भी हाफ पर मैंने examples ले हैं So यह example है to illustrate a study conducted by UN देखिए जो भी organizations हैं जो अपने survey के लिए मैंने आपको list दे थी उसका video का link मैं description box में दे दूंगी आपको So जो भी organization survey के लिए मैंने दी थी आप उनी में से जो भी organization आपके topic से mail खाती हैं जैसे मैंने discuss किया था कि UNICEF है अगर children का कोई topic होगा तो अपने UNICEF का name ले ले देना है अगर culture से related है या historical building से related है तो UNESCO का नाम अपले सकते हैं तो मैंने जो एक list आपको provide कराई थी तो वही video का link में description box में आपको दे दूंगी तो वही organization का नाम आप study के लिए भी use कर सकते हैं So basically अप UN का नाम use कर सकते हैं इसमें भी आप fix कर लिजी organization I will suggest you अगर आपको topic wide है क्योंकि जैसे UN है United Nations है तो वह almost भर तरह के चीजों के उपर इन्होंने अपना survey या study देते हैं तो आप इसको fix कर लिजी So UN में को एक और चीज आप UN को short form भी लिख सकते हैं UN क्योंकि जो ऐसे तो हम बोलते हैं कि हमने short form ने लिखनी full forms लिखनी है बट जो organizations हैं जिनके name ऐसे भी exist करते हैं करते हैं जिसे UN होगया UNICEF होगया UNESCO होगया तो अप इनके जो names हैं वह आप ऐसे भी short form में लिख सकते हैं So it is acceptable So to illustrate a study conducted by UN in 2000 देखे हमने यह लिख दिया on undergraduates of 10 colleges अब मैंने दिया हैं कि जो undergraduates हैं वो कहां किया हैं 10 colleges के हैं Of US अब मैंने location दे दी कि colleges कहां है वो US में हैं Revealed that 98% of them were good at work sheets and performed well in business courses because of polished managerial skills So worksheets का यह फाइदा वो students को कि उनकी managerial skills improve हुई and वो जो students business courses में पढ़ रहे थे वो अच्छा perform कर पा रहे थी क्यूंकि उनकी evaluation worksheets के तुरू हो रहे थी So मैंने अपने topic को link करके इस तरह से study guide के example बनाती है तो similarly आप भी इसी तरह से बना सकते example सी कितना easy है बट आप इसको fix कर लीजी and अपने जो formats मैंने discuss किया है मैंने हर तरह की essay का जो format है discuss किया है कि कितनी type of aces है उसके किस तरह से अपने format लिखना है Even मैंने connectors भी आपको fix करके दिये हुए है तो आप उसको उठाइए format को मैं उसका link भी इसी description box मैं अलग से डाल दूंगी type of essay वाली वीडियो का आप उसको देखी एंड जो examples अप मैंने दे दी है चार अगर आपकी वीपीज चार है मान लिजिए आपको type आ गई है advantages and disadvantages ऐसे थी अगर आपका target score 6 है then it is okay आपने एक paragraph में दो advantages देती और second advantages के अपने example देती ठीक है देखे मैंने detail में already discuss कर चुक है इसको दूसरी वीडियो में वह मैं आप पो share कर देती हो link लेकिन अगर आपका band score 7 plus है तो आपने दो अलग लग वीपीज बनाने है advantages की दो अलग लग वीपीज बनाने है disadvantages की so आपको total चार examples चाहिए तो मैंने चारों आपके साथ type discuss कर लिया है share कर लिया है आप format को fix करिए and अपनी examples दीजिए and daily आप इनको practice करिए otherwise ये videos का आया आपके पस जितना भी content उसको कोई फायदा नहीं है जब तक आप practice नहीं कर रहे है so guys keep practicing and wishing you good luck मेरे एक instagram channel भी है अगर आप उसके उपर जाके कोई comment जाना चाहते हैं कोई question पूचना चाहते हैं तो आप उस पे मुझे message कर सकते हैं page का नाम है instagram page का नाम है we are perfect 39 आप सर्च कर सकते हैं so guys अगर अपी तक आपने चानल सब्सक्राइब नहीं किया है do subscribe thanks for watching and अगर आपको वीडियो इंफर्मिटिव लगियो प्लीजिए था लाइक बटन see you soon